बॉलिवूड एक्टर संचेदत को उनकी दमदार एक्टिंग की वज़े से काफी ज्यादा माना जाता है जल्दी अभी नेता फिल्म लियों में नजर आने वारे हैं ये फिल्म में इस साल की मोस्ट अवेटिड फिल्मोवी से एक है इस फिल्म का निर्देशन लोकेश कंकराज ने किया है अब इस फिल्म का पहला पोस्टर रिलीज हो चुका है इस पोस्टर में वज़े थलापती और संचेदत का पहला आमना सामना होते हुए दिखाया गया है आपको बता दें कि फिल्म की रिलीज को बस एक महीने का समय बचा है ऐसे में फिल्म निर्माताओं नी फिल्म का प्रचार शुरू कर दिया है और ये पूरे जोरो शोरो से चल रहा है इस फिल्म के जरीए संजयदत अपना तमिल डेब्यो करने जा रहे हैं वही लियो का पहला पोस्टर संजयदत ने अपने सूशल मीडिया हैंडल पर शेयर किया है इस पोस्टर में दिखा जा सकता है कि विजय और संजय ओगर अवस्था में दिखाई दे रहे हैं पोस्टर में विजय संजयदत की गर्दन पकड़ कर उन पर हमला करते हुए नजर आ रहे हैं। इससे पहले ये बताया गया था कि फिल्म में संजयदत एंटिनी दास की भूमी का निभाएंगी। साथ ये भी बताया गया था कि वो फिल्म में विजय के पिता की महतोपूर्ण भूमी का निभा रहे हैं। और इस फोस्टर को देखने के बाद से फिल्म में ये देखना काफी ज्यादा दिल्चस्प होगा कि बाप और बेटे की जोड़ी कैसा रिष्टा साजा करने वाली है। वार के सुबह परिणिती और रागव को दिल्ली के इंद्रा गांधी इंटरनाशनल एरपोर्ट पर स्पोर्ट किया गया। इस मौके पर परिणिती और रागव की लेटेस्ट तस्वीरे सूशिल मीडिया पर सामने आई है। आपको बता दे कि बीते 20 सितंबर से परिणिती और रागव चड़ा की शादी की रस्में दिल्ली से शुरू हो गई है। जिसमें सूफी नाइट यानि के संगीत सरेमनी का आयोजन भी किया गया। अब शादी की बाकी फंक्शन्स उदैपुर में पूरे किये जाएंगे और इसके साथ ही उदैपुर एयरपोट पर परिणिती चोपड़ा और रागव चड़ा का भव्य स्वागत दिया गया। वह इन तस्वीर और वीडियो में आप साथ देख सकते हैं कि उदैपुर एयरपोट के बाहर होडिंग पर परिणिती और रागव की तस्वीर के साथ वेलकम लिखा हुआ है। मालूम हो कि 22 सितंबर से इन दोनों की शादी के अन्य कारिक्रम की रसमे उदैपुर में ही अदा की जाएंगे और 24 सितंबर को परिणिती और रागव की शादी के साथ फेरे ले लेंगे। हिंदी सिनिमा की इतिहास में एक से बढ़कर एक यादगार फिल्मे देने वाले देवानंद अपने चार्म से किसी का दिल जीत लेते थे। ऐसा कहा जाता है कि उस दौर में कोट ने देवानंद के ब्लैक कप्डे पहनने पर रोक लगा दी थी। अपने अलग अंदाज के लिए फेमस दिवंगत अभिनीता देवानंद अपनी लिए आशियाना भी बिलकुल अलग चुना था। जिस दौर में दिलीब कुमार और राजिश खना जैसे सितारे मुंबई की प्राइम लोकीशन बैंदरा में रहते थे। उस समय पर देवानंद ने जुहू में अपना बंगला बनाया था। 1950 में जब जुहू लोकेशन के बारे में ज्यादा लोगों को पता नहीं था। उस समय पर देवानंद वहाँ पर रह रहे थे। देवानंद ने अपने जुहू इस्तित इस बंगली में अपने दोनों बच्चों सुनील अनंद और देविना अनंद और पतनी कलपनाकार्तिक के साथ अपने जिन्दगी के सुनहरे पलो को जिया है। कुछ दिनों पहले ये खबर आई थी कि देवानंद का बंगला उनकी सौवी बर्थ एनिवर्सरी पर बिग गया है जिसकी जगा टावर खड़ा होने वाला है। बताया ज़रा है कि 73 साल पुराना बंगला करीबन 350 कर से लेकर 400 करोड की कीमत में विका है। वही रिपोर्ट के अनुसार उनके इस बंगले की जगा अब वहाँ पर 22 मंजुला बड़ा टावर बनेगा। डारेक्टर संदीप रेड़ी वांगा की अगली फिल्म एनिमल को लेकर के फैंस के बीच जबर्दस्ता हाइप बना हुआ रनबीर कपूर स्टार अनिमल का हर कोई बड़ी बेसबरी से इंतिजार कर रहा है। अब तक इस मूवी में रनबीर के लोक सामने आ चुके हैं जिनको देख करके फैंस की एक्साइटमेंट लेवल काफी ज्यादा हाई हो चुकी है। अब अनिमल से हिंदी सिनिमा के अनिमल को लेकर की लंबे समय से सुर्क्यों में बनी है। रनबीर कपूर का दमदार लोकस फिल्म से पहले फैंस का दिल जीट चुका है। अब इसे कड़ी में अनिल कपूर का नाम भी शामिल हो गया है। गुरुवार को फिल्म समिक्षक तरण आदर्श ने अपने सितंबर को सुबह 10 बजे एनिमल का टीजर रिलीज कर दिया जाएगा। बॉलिवुट के मशूर सिंगर हिमेश रशमिया बतोर अभीनीता कई फिल्मों में नजर आ चुके हैं। आने वाले समय में हिमेश की फिल्म बैड ऐस रवी कुमार सिनेमा घरू में दस तक देगी। इसे बीच सिंगर की बैड ऐस रवी कुमार को लेकर के बड़ा अपडेट सामने आया हैं। जिसमें मूवी की रिलीज डेट को लेकर के बड़ी जानकारी दी गई है। ऐसे में आईए जानते हैं कि हिमेश रशमिया की एक्शन थ्रिलर बैड ऐस रवी कुमार कब रिलीज ह हाला कि इस टीजर को फैंस की ओर से मिली जूली प्रतिक्रिया मिली हुई थी अब बैडस की रिलीज डेट को अनौंस कर दिया गया है दरसल बॉलिवुड फिल्म समिक्षक तरण आदर्शय अपने ऑफिशल इंस्टाग्राम हैंडल पर बैडस रभी कुमार की रिलीज डेट क को लेकर के लेटेस्ट अपडेट दिया है तरण ने इंस्टापूस्ट के जर्गे बताया है कि हमेश रिशम्या की ये फिल्म जल्दी 11 अक्टूबर 2024 को सिनेमा घर में रिलीज की जाएगी वैसे आपको कैसे लगी ये वीडियो हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें साथी जो बैल आइकन है उसको क्लिक करना बिल्कुल भी न भूले ताकि आने वाले समय में जब भी हम कोई नया वीडियो अप्लोड करें उसका नोटिफिकीशन आप तक आसानी से मिल जाए